तो चलिए सेटेटीटीटीमेच है इंडिया वर से बंगलादेश कौन से टीम जीतेगी सब कुछ आपको जानने को मिलेगा पीच चेंज हो रहा है डली में मैच खेले जाएगा अड़न जटली इस्टेटियमे लास्ट में खेला गया क्या देखने को मिला है बंगलादेश नि सकेंट तक और जैसा कि इंडिया देख सकते हो इंडिया बैक-टू-बैक टीट्वन टी वर्ल्लकप चैंपियन उसके बाद बैक-टू-बैक मैच जिते रही है बंगलादेश की बात करें बहुत बुड़ी तरीके से मतलब हारी लास्ट मैच उतना एस्पेक्ट नहीं था ग पर इंडेश्ट ने टाम अडूझ जल देश्टेटियम दाली में मैच कर जागा जियो से निमें पर लाइब देख सकतो वैदर किलियर रहने वाला दिल्ली का वार्ट पर कॉंटक कर लिजिए का मैस आपको पता है क्या होने वाला से संब लिए कॉंटक किजिए वार्ट सब में आपको टेलीग्राम चैनल के साथ सब कुछ अपडेट वार्ट से इंस्टा टेलीग्राम सब कुछ फॉलो किजिए जोईन किजिए और नमबर ही मेरी पैचान है किसी टेलीग्राम चैनल पर जोईन हो तो नमबर देख लेना 931 940952 अबलेवल है तभी ओरजिनल टेलीग साथ मेंसे तीन फर्ष देट 4 सेकंड चैनल चैनल का आपरेजिश को हुआ है दोसे आटा इंडिया ने बनाया है इंगलेंड 142 लुए डिफेंड अब पिछ का साब यह पर देखो सौर्ट बाउंटी जा बाउंटे दिली नहीं है एबरेज बाउंटी यहां पर और सौर्ट बाउंडिज एवरेज बांडिवने बहुत छोटी बांडिए हाई स्कोरिंग काउंट है यहां पर कॉमन है लेकिन डिपेंड करता है सामने कौंशी टीम है देखों इंडिया फर्स्ट प्रेट पाती है तो इंडिया तो हाई स्कोरिंग लेक्ते बांगलादेश लेखिन इस मैश में बैंगलादेश भी अच्छा कड़ेंगी बांगलादेश एक सो साट प्लस स्कोर देने वाली है इस चैनके फिसला मैं जैसा नहीं होगा तो देख सेक्ते तो इसेन के मैचों में इंडिया प्रते चेस हुआ उसके बाद प्रिंट म हुआ है से पीछ मैच होने वाला बैटिक पेच्छ और फ्लैट सर्फेस है और डिव फेक्टर तो आएगा ही डिव फेक्टर डली में भी आ रहा है तो डली में आने के वज़े से थोड़ा सकेंड बैट को अड्वांटेज मिलेगा जो भी टॉस्वीनर होगा यहां पे असानी से यहां पे टॉस्वीनर सकेंड बैट को सेलेक करें ध्यार में रखिएगा बांगला देश सकेंड बैट पर आती है तो अगर स्कोर 170 विलो रहेगा तो चेस करके चली जाएगी इंडिया का स्कोर तो बंगलादेश सेख चली जाएगी जी सकती है है यह बात करेंगे टोटल 14 में से 13 इंडिया एक तरफा है 14 मैं सा 30 मैं ए किसके बांगला देज किसके जीता है trout एक भǗत पुराना मैश है उस वक्त 2019 का मैस था और उस वक्त विराड को समय रहते हैं तो उस समय बंगलाजेस जीती थी एक्सोर तालिस चेस्ट कर वाद करेंगे तीन में चाहर के आरे लाइस में सीरीज हारी है और यहां पर टीम नूच सुर्य कुमार यादर स्कॉार्ड को लिट करें बंगलाजेस नजमुन रूस्टन सेने तो इसकॉार्ड को लिट क कि आप देखेक तो लिंटन दास होसन को परवेज हसन को उमीद किया गया था वह भी चलते हैं नजीम हुसन सेनर्ट थो थोड़ा बहुत मारते हुए टॉप और बैट मैंने नए गेन के साथ टिक नहीं पाई तुरंट आउट होते हैं दिखाए दिए जो कि बंगला जैसके है और मुस्किल से मिडी लोड़ा के कुछ बैट संचले महमुद इल्ला भी चलते वे बनाई दिये हर्तोई धिरोर्दी जकार अली मैदी हसन रिहान हसन तस्कीन अमद मुस्पजीव रहमान सोरी पुलिसला यह प्लिंग लाना को देखने को मिल रहा है दो तीन बॉलर छोड़ इंडिया के बागत करेंगा अभिसेक सर्मा संजु संसा सुरे कुमार या दो निंती स्रेड़ी हाधिक पांडा धियान पढ़िया कंप्रीजनिंग नहीं टीम को कुछ भी कर लो इंडिया का वशिंटर संदर वर्ण चक्रवती और सिदीप सिंग मैं किया हां कौन से प्लेयर चल सकते हैं तो टॉप अब इसे एक संजू सुरिकुमार या दो यहां पर तीन बैट्सन टॉप ओड़ा कर दी अच्छे पिक है हादिक पांड्या हादिक पांड्या न अच्छा प्रफॉर्म किया था चालिस का असपास रन मारा था और एक लोगता बागी थर्टी नाइन के आसपास से आप है विसे एक संजू सैंप्सन फेस्टूर्य कुमार या दो और यही प्लेयर चल सकते हैं रिंगू सिंग को प्लेयर आपको डिमलों ने पिकनी करना बाकि डिमलों टिम बनाते समय में अपडेट दे दूंगा वहां पर पितला मैच में भी दिया था संजू संचल लिंटन डाक सूरे कुमार याद अविसेक समय हादी बनाव शिंग्टर सुंदर्व और आर हसन और हसन मिराद वरन चक यहां की जाने वाला नहीं आपको 45 के आसपास यस होने बाला है नोट करते चलो इंडिया ऐसन पांच ओबर चिवर चिवर की बात करेंगे 45 आसपास यस बनाट पर यस करके चलना दस प्रॉटर मेट पर आती है आसी भीलो यस करके चलना पंदरे अबहर एक सब फंदरा विलो यस करके चलना बीस ओबहर एक सो एक सो सब्दर पचातर विलो आसपास मिले यस कर लेना बांगला जेश डेफिनेटली यहां पें 50 प्लस आपको पिछला मैच में बूला था पैसास पुलस प्लस मिलें नौट कर लागा था सेम्हापकर पे 47 प्लस नोट करके चलना तूरा बैटिक फैंटली प्लस इस तुरह बढ़ा लाओ दस उबर यहां फे बिलोव सत्तर बस्तर नोट करके करके चलना बंगलादेस के लिए नोट कर लिए और चलिए वाट्टेशन नमर्सेफ कर लेजेगा विडियो के डिस्तों नोट्पर चेंजे नहीं यह जाएगा आव कुछ चेंज होते हुए दिखाए देंगे तो चेंज होने के लिए चेंज होता है पीच की स्लोबिकेट पर हो जाए दो तीन तरह के डेली में पीच ही होता है ज्यान रखीगा तो वाट्टेशन नमर्सेफ कर लेजीगा अब तुरंत मालूम चलता है वह तो प्लेयर को भी नहीं मालूम कि स्पिच पर मैच होने वाला है इसके लिए मुझे कॉंदर टीम जीतने वाली है